नमस्कार। बरसात के मौसम का एक बहुत खूबसूरत पौधा रेन लिली, गुलाबी रंग में, सफ़ेद रंग में और पीले रंग में, तीन रंगों में इसके फूल आपको देखने को मिलेंगे। बहुत खूबसूरत पौधा बिना <laughs> किसी केयरिंग के आप एक बार लगा के छोड़ दीजिए, इंतज़ार करिए बारिश का, जैसे ही बारिश शुरू होगी इस पौधे में खूब सारे फूल खिलेंगे। और आज इसी पौधे को मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप इसको डिवाइड करके बना सकते हैं ढेरों पौधे इस पौधे के बल्ब से। और आप एक इस पौधे से ढेर सारे पौधे बनाने की तैयारी करें। उससे पहले एक ज़रूरी बात, अगर आपका पौधा घना है, देखिए कुछ इस तरह का अगर आपका है तो आप इसको डिवाइड करके कुछ और गमलों में लगा सकते हैं। पर अगर आपका गमला घना नहीं है, यानी कि इसके बहुत सारे पौधे नहीं हैं, तो आप इसको डिवाइड बिल्कुल मत करिए, क्योंकि इस पौधे में फूल ज़्यादा तभी खिलेंगे जब इसमें रूट बाउंडिंग होगी। तो पौधे को घना होने दीजिए। आज शेयरिंग में इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैंने कुछ बल्ब निकाले थे, मुझे किसी को भेजने थे, तो यहाँ से मैंने आ, आप खुरपी ले सकते हैं, कोई नुकीली चीज़ ले सकते हैं। जब आप खोदेंगे तो हर पौधे के नीचे एक सेपरेट बल्ब होगा, कुछ इस तरीके का, है ना। किसी को भेजने के लिए मैंने निकाल के रखे थे और चूँकि पार्सल भेजना था, एयर ड्राई करने थे बल्ब, दो दिन मैंने इनको सूखने के लिए रखा और उसके बाद पार्सल भेज दिया। बल्ब मेरे सूखते ही रह गए हैं। तो जब घर में छूट गए तो क्या करूँगी, इनको लगा दूँगी दूसरे गमले में। तो इसी बहाने आपसे शेयरिंग भी कर रही हूँ, हो सकता है मेरे कुछ भाई बहनों की इसकी ज़रूरत हो और अभी तक कभी इनको ना लगाया हो। तो देखिए दो दिन सूखने के बाद ये बल्ब आज मैं लगाऊंगी इस गमले में। मिट्टी वही अपनी नॉर्मल सी है क्योंकि इस पौधे को बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत है ही नहीं। जो भी आपके पास नॉर्मल सी गार्डन सॉइल पड़ी है उसी में आप लगा दीजिए। बस जो जड़ वाला हिस्सा था वो हम लोग नीचे रखेंगे, जो पत्तों वाला हिस्सा था वो ऊपर रखेंगे। आप सभी को पता है। देखिए पांच बल्ब थे, पांचों मैंने लगा दिए और ये बची हुई मिट्टी थोड़ी सी मैंने डाल दी ऊपर से। और ये बल्ब बहुत ज़्यादा अंदर नीचे तक दबाने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा आप नीचे डाल देंगे तो हो सकता है आपके बल्ब सड़ जाएं, गल जाएं। थोड़ा सा यहाँ पर डाल देती हूँ मैं पानी और बस ये बल्ब बढ़ने का इंतज़ार करते हैं। अब इनको रखना कहाँ पर, ये भी सवाल ना उठे बार बार। तो जैसा कि हर बार कहती हूँ, आप कोई बीज बो रहे हैं, कोई आपने पौधा रिपॉट किया है, तो सब कुछ हमें छाया में रखना होता है। तो इसको मैं उठा के रख दूँगी यहाँ पर, हवा आएगी पर डायरेक्ट इसमें धूप नहीं लगेगी। तो आप भी किसी ऐसी जगह पर रखेंगे जहाँ पर सीधी धूप ना लगे। और यहाँ पर देखिए चार से पाँच दिन के बाद इसमें पौधे बनने शुरू हो जाएंगे, है ना। दो में तो आप थोड़े लंबे लंबे पत्ते देख सकते हैं, पर बाकी तीन में भी पत्ते निकल रहे हैं, है ना। तो पांच के पांचों बल्ब सही सलामत लग गए। तो मेरे ख्याल से जिन भाई बहनों ने अभी तक इसको डिवाइड नहीं किया होगा उनको तरीका पता चल गया, तो आप भी इस तरह डिवाइड कर सकते हैं। किसी को ज़रूरत हो तो आप बल्ब इस तरह से अपने पौधे से निकाल के शेयर भी कर सकते हैं। और बस एंजॉय करिए अपनी इस खूबसूरत रेन लिली को। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल का हिस्सा बन के ही जाइएगा। घंटी तेज़ी से बजाइएगा ऑल के बटन के साथ में। जल्दी मिलूंगी अगले वीडियो में। Thank you.